तो GATE 2024 mechanical का पेपर हो चुका है, अभी आपके पास और क्या है? मतलब बंदा 2024 का GATE का एग्जाम दे चुका है और उसके बाद उसके पास और क्या-क्या ऑप्शंस हैं। पहला विषय फोरमोस्ट इंपॉर्टेंट जो चीज है, GATE 2024 आपने देने गया था, हो सकता है आपने अच्छा परफॉर्म किया, हो सकता है परफॉर्म अच्छा नहीं हुआ। अब यहां पे रुकना नहीं है। मैंने एक बात बोला था कि मैकेनिकल का भी गोल्डन पीरियड चल रहा है। अभी आपको सबसे पहले जो चीज दिख रहा है that is XE. तो सबसे पहले अच्छा एक बात मैं बता दूं कि आ, हमारा flat 50% ऑफ चल रहा है, बट ये ज़्यादा दिन का नहीं है, limited period offer है। खुश रहो कोड यूज़ करना है, 6 मंथ, 12 मंथ, 15 मंथ, 24 मंथ हर में आप देखोगे जो प्लस का लिस्टिंग प्राइस है एंड उसका जो प्राइस है यहाँ से, और आइकॉनिक का लिस्टिंग प्राइस है, प्राइस है, आपको दिख रहा है कि 50% ऑफ चल रहा है। फ्लैट मतलब फ्लैट, यहाँ पे अप टू वाला जुगाड़ लगा के नहीं किया गया, फ्लैट मतलब फ्लैट है। एंड जो देश का सारे टॉप एडुकेटर आपको पढ़ा रहा है, इसलिए ये बहुत ही तोप है। एंड दूसरा बात हो रहा है कि अभी नाइन्थ से एक बैच भी शुरू होगा, नाइन्थ से एक बैच शुरू होने, होने जा रहा है। तो आप इसमें देख सकते हैं कि नाइन्थ से, फरवरी नाइन्थ से एक बैच शुरू होने जा रहा है, जो जिसमें मैं मेटल कटिंग शुरू करूंगा और कुलकर्णी सर शुरू करेंगे थर्मोडायनामिक्स। तो मेरा कोड खुश रहो यूज करें एंड देश का जितना भी टॉप एडुकेटर है उससे आपको पढ़ने का मौका मिलेगा, ठीक है। एंड इवन if अगर आपने बोला नहीं मैं तो इसका सी एस आई टी का करूंगा, तो सी एस आई टी का जो अभी है ना डेटा साइंस वाला, डेटा साइंस पढ़ना चाहता हूँ उसके लिए भी हमारे पास टीम आ चुका है। तो इसमें भी वो एक्चुअली ये जो अभी आया है तो इसके कारण ये चल रहा है, बट ये बहुत ही लिमिटेड पीरियड है। Ummeed batch 2025 के लिए, संग-, Sangram Batch 2026 के लिए ये बहुत तोप बैच है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड जीरो परसेंट ई एम इंटरेस्ट मिलता है आपको, सबको तो पता ही है कि जीरो परसेंट इंटरेस्ट में आपको Subscription मिल जाएगा। तो मतलब आपको ये बात पता ना था कि भाई अभी अगर आप एक्सटेंड कराना चाहते हो, जैसे कोई बच्चे एक्सटेंड कराना चाहता है और कोई बच्चे पढ़ना चाहता है, ये बात ध्यान रखें कि GATE एग्जाम कोई मूंगफली तो है नहीं, that need a systematic procedure. और नौकरी का एग्जाम हमेशा डिफिकल्ट होता है।
ये आज का बात नहीं है, एकदम फ्रॉम द डे वन, जब से ये दुनिया में नौकरी का बात आया तो नौकरी का एग्जाम हमेशा डिफिकल्ट होगा, ये गारंटेड है। तो आपके लिए जो नौकरी का एग्जाम होगा वो हमेशा डिफिकल्ट होगा। ऐसा क्यों सर? क्योंकि ये आपका बंदा को जब तक कॉलेज में पढ़ता है तब तक अलग बात है, बट जब पैसा देना पड़ता है तब जाके, जैसे किसी से भी सलाह मांगोगे फ्री में लोग जम के सलाह देगा, फिर उसको बोलो कि जो सलाह आप दे रहे हो उसको एग्जीक्यूट करने के लिए पैसा दो, तो फिर कोई सलाह भी नहीं देगा, पैसा भी नहीं देगा। ठीक है, तो इसलिए ये बात ध्यान रखें कि आप नौकरी करने जा रहे हो तो वहां पे पैसा देना दे, चाहिए ना, वहां पे आपको पैसा मिलेगा, तो वो उसके लिए ऐसा नहीं होगा कि थोड़ा बहुत करने से कुछ हो जाएगा। तो सर हमारे पास क्या सिर्फ GATE ही एक है ऑप्शन है? नहीं, आपको Subscription इसलिए रखने बोल रहा हूं, जब तक आपको अपॉइंटमेंट नहीं बन जाता है तब तक Subscription लेके रखो। जैसे आपको छह मंथ का भी लोगे तब भी इतना पैसा लग रहा है, अगर आपने ट्वेल्व मंथ का बोले, और देखो ट्वेल्व और फिफ्टीन मंथ में कितना कम डिफरेंस है, इसलिए ये वाला जो चीज़ है आप लेके रखना चाहिए। सस्ते से सस्ता है, तीस हजार रुपया दे दे, पंद्रह मंथ के लिए छुट्टी, दो हजार रुपया पर मंथ ही हो रहा है। इससे सस्ता तो ट्यूशन नहीं मिलता था हमें। <laughs> ठीक है, आप प्लस टू का जो ट्यूशन करने जाएंगे वो भी हमारा बहुत कॉस्टली होता था। तो इसलिए ये वाला जो चीज़ है आपको मिल रहा है, एंड ऐसे टाइप का offer कब कमी आता है, इसलिए offer आप offer का लाभ उठाएं। जो बात मैं कहना चाहता था, पहले ध्यान रखो कि आपके लिए अभी एक सी पेपर है। अब एक सी एक पेपर होता है, जैसे आपका GATE पेपर हो गया मैकेनिकल का, मैकेनिकल के बाद वाला पेपर है एक सी। अब एक सी से क्या होगा सर? एक सी से जो टॉप आईआईटीज है, एनआईटीज है, उसमें एडमिशन मिलेगा। वो क्या होता है? वो तो हमें एडमिशन ऐसे मिल जाएगा, हाँ, इतना आसान नहीं है। देश का cream talent of the country, देश का जो सबसे टॉप इंस्टीट्यूट है, वहाँ पे नौकरी मिल, वहाँ पे आपका एडमिशन मिलना इतना आसान नहीं है। इसलिए अगर आप चाहते हो कि मुझे ऐसे टॉप इंस्टीट्यूट में जाना है तो ये that is the procedure you have to opt. तो ये जो प्रोसीड्योर है ये आप ऑप्ट करें। एक सी पेपर देके आपको क्या होगा, पीएसयू तो नहीं मिलेगा, लेकिन लेकिन अगर पीएसयू ही मुझे चाहिए, GATE के थ्रू ही पीएसयू चाहिए, तो आपको मैंने बोला ना एक आप Subscription लेके बैठो। तो ये एग्जाम के लिए एक सी पेपर के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहला जो चीज है आपको सब्जेक्ट सिलेक्ट करना है। एंड ऐसा नहीं होता सब्जेक्ट कोई स्कोरिंग, कोई सारे स्कोरिंग है, लेकिन आ, मेरा जो पर्सनल चॉइस रहता है वो रहता है थर्मोडायनामिक्स एंड सोम। क्यों? क्योंकि ये दोनों में अगर आप मेरे से पढ़े हो तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर लेते हो। इसके साथ साथ मेरा ही पढ़ना होगा मैथ एंड एफटी।
इस देश में मैथ एंड एफटी में एक सी का क्वेश्चन सिर्फ मैं सॉल्व कराया हूं, कोई नहीं कराता है। तो आप अगर मेरा क्लास करोगे math and FT, so thermodynamics and SOM सारे मिल जाएगा। दूसरा जो <coughs> चीज है, अगर कोई चाहता है कि नहीं मैंने थर्मोडायनेमिक्स के साथ मैंने एफएम यूज करूंगा, और आपका ऑप्शन एक होता है एफएम के साथ, एफएम के साथ आप यूज कर सकते हो कौन सा, आ, सोम, ये भी यूज कर सकते हो, ये आपका कॉम्बिनेशन है। तो अगर आपका फ्लूइड मैकेनिक्स सिर्फ ऐसे नहीं कि सिर्फ आता है ऐसे पढ़ के चला गया, मंडल से जो मेरा जो क्लास है पूरा अगर आपने अटेंड किया, 2000 क्वेश्चन मैं क्लास में कराता हूं, अगर उसमें आपका कॉन्फिडेंस है तो आप ये ऑप्ट कर सकता है फ्लूइड मैकेनिक्स। अगर वो कॉन्फिडेंस नहीं है तो फिर उसको ऑप्ट मत करें। फ्लूइड मैकेनिक्स हमेशा लेस स्कोरिंग होता है, इसमें ऐसा क्वेश्चन बना देता है तो टाइम कंज्यूमिंग बहुत होता है, कैलकुलेशन बहुत होता है। और अगर थर्मोडायनेमिक्स सोम होगा तो इसमें ये that is very scoring subject. ये जो थर्मो है और सोम है दोनों ही जबरदस्त स्कोरिंग सब्जेक्ट हैं। फ्लूइड उतना स्कोरिंग नहीं है, ठीक है, फ्लूइड में उतना स्कोर नहीं मिलता है, ये पहले से ही, नॉट ओनली दिस, जैसे हमारा कॉलेज में भी देखोगे आप, अगर इसमें देखोगे, आ, हमारा जो GATE में एग्जाम आता है उसमें भी देखोगे परसेंटेज जो स्कोर है उसमें उतना अच्छा नहीं मिलता है। तो इसलिए आपको this is the best choice. अगर आपका बोला नहीं मैं तो सोम में अच्छा नहीं हूँ, आ, तो मुझे तो दूसरा कुछ लेना है, तो जाके आप एफएम सोच सकते हो, ठीक है। दूसरा बात हो रहा है कि अभी क्या हो रहा है कि अभी कुछ बच्चे का मेरे पास मैसेज आया कि सर आप मैराथन लगा दो, तो मंडल क्या एग्जाम देने जा रहा है? देखो बेटा, तुम्हारा जिंदगी को खराब करने के लिए भी बहुत लोग रिस्पॉन्सिबल होता है, बट आपको लगता है कि आपको अच्छा कर रहा है। इसका स्टोरी सुनाऊंगा एक, पहले सुन लो। GATE एग्जाम के बाद अगर आप दो सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हो, इसमें सोम के साथ ये लगेगा, वाइब्रेशन लगेगा, ये भी मेरा क्लास है, सोम के साथ वाइब्रेशन। तो अगर आप GATE एग्जाम के बाद सात दिन भी आपको मिला है, अगर आप पूरा एनर्जी ऊर्जा लगा दोगे तो आप पूरा दो सब्जेक्ट अच्छा से रिवीजन कर सकते हो। आपने जो पढ़ा, आपने जो किया, उसको रिवीजन कर सकते हो, तो उसमें ज्यादा चांसेस है कि आप क्वेश्चन अच्छा से सॉल्व कर पाए। अब क्या हो रहा है, इस सात दिन में आपको मैं बोल रहा हूं कि एक चला दो मैराथन, दस घंटे per day, ten hours per day into अगर सात दिन कर ले, सत्तर घंटे एक दूसरा एडुकेटर से, दूसरा टीचर से, दूसरा तरीका से, दूसरा सिंबल से, जो सिंबल आपने पढ़ा, जैसे सिग्मा मैं पढ़ा स्ट्रेस, दूसरा सिंबल से अगर आप पढ़ के जाओगे तो आपसे क्वेश्चन जो सॉल्व होना था वो भी सॉल्व होना बंद हो जाता है।
इसलिए जो मैराथन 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 चलता है वो बहुत ही घटिया थन है। एक्चुअली आपको जो है इसमें टाइम बर्बाद हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये 70 आवर्स अगर मैंने खुद यूज किया होता। हाँ, अगर पढ़ते पढ़ते बोर होता है, 2 घंटे किसी का देख लिया ठीक है, जैसे मैंने भी कराता हूँ, मैं 2 घंटे जैसे मान लो मुझे मैं कराऊंगा इसका करा दूंगा, जैसे सोम का किसी का सोम का ही कराता हूँ, मैं कराऊंगा तो 2 घंटे कराऊंगा, ऐसा नहीं है कि मैं आपको 10 घंटे खराब कर दूंगा और 70 घंटे आपका खराब करके फिर आपका जिंदगी खराब कर दूंगा, ठीक है, ऐसे होता है। तो इसमें बहुत तोप चीज़ है, बहुत ही तोप चीज़ है। ऐसे एक एग्जाम्पल सुन लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। बोलता है कि एक चूहा, बहुत ठंड है अभी, जैसे ठंड है, एक चूहा रास्ते में इतना ठंड लगा उसको कि वो हिल नहीं पा रहा था, रास्ते में मतलब पड़ा ही रह गया और वो आगे नहीं बढ़ पा रहा है, किसी हालत में जिंदा है लेकिन वो आगे नहीं बढ़ पा रहा है, इतना ठंड उसको लगा। एक चूहा रास्ते में था। अब एक काऊ जा रहा था उस रास्ते में और काऊ ने क्या किया, उसके ऊपर गोबर कर दिया। अब गोबर कर दिया तो वो उसको गर्मी मिला, तो जैसे गर्मी मिला थोड़ा सा हिला, जैसे ही हिला वहां से एक जा रहा था दूसरा जो ये है आ, जो लायन, उसने देखा इस गोबर के अंदर कुछ हिल रहा है। अब उसको समझ में आ गया इसके अंदर चूहा है। उसने थोड़ा गोबर को साफ किया, फिर चूहा को खा गया। इसका मोरल ऑफ द स्टोरी क्या है? मोरल ऑफ द स्टोरी यह है कि हमेशा जो आपके ऊपर गोबर किया है वो आपका दुश्मन नहीं है, और हमेशा आपका गोबर जो साफ कर रहा है वो आपका फ्रेंड नहीं है। ऐसे ही आपको ऐसे लगता है कि मेरा GATE एग्जाम के लिए एक्सी पेपर के लिए मैराथन चला दो, मेरा क्वालिफाई हो जाएगा। भाई GATE एग्जाम है, मूंगफली नहीं है। आप जिस दिन से पिछले पूरा एक साल से मेरे से पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के जा रहे हो और उसके बाद मैंने अभी 2-4 क्वेश्चन करा दूंगा, उससे आप GATE में जाके तोप करके आ जाओगे, ऐसा नहीं होता है। एग्जाम सेंटर में क्या लगेगा, मैंने पढ़ा खूब था, हुआ कुछ नहीं, पढ़ा था पूरा क्वेश्चन देने लगा हाँ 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 ये तो मैं ऐसे ऐसे तो मैंने पढ़ा हूं, बट क्वेश्चन हिलेगा नहीं। ऐसे बहुत लोगों के साथ हुआ है। इसलिए मंडल का जो थ्योरम है वो एकदम ध्यान से रात देखे कि GATE अगर क्वालिफाई करना है, एक सी पेपर भी क्वालिफाई करना है, तो दिस इज द थ्योरम, जो मंडल्स थ्योरम है, ये आपको सबको पता होना जरूरी है कि पहले एक मेरा दीनी इलाही मटेरियल है, इसी में मैंने 5 स्टार लगा दिया था क्लास कराते कराते।
डीजे मुझे लगा के लगा रखा हूँ। ये दीनी इलाही में क्या है कि GATE का, ईएस का, आईएएस का, GATE में जैसे आपका सिविल इंजीनियरिंग का भी क्वेश्चन है, पीआई ब्रांच का क्वेश्चन है, ईएस का, आईएएस का, इसरो, डीआरडीओ, स्टेट पीसीएस, सारे दुनिया भर का क्वेश्चन का सीक्वेंस में डाल दिया, जो दुनिया में कोई नहीं कर सकता, सिर्फ मैकेनिकल में अवेलेबल है। इस धरती में, इस वर्ल्ड में कहीं भी दूसरा ब्रांच का ऐसे अवेलेबल भी नहीं है। ये कर दिया मैंने, बना दिया। इससे क्या हुआ, आप थ्योरी चटते हो, जैसे जो बच्चा थ्योरी चाटा था अभी GATE देने गया था, थ्योरी चाट चाट के, जो बाकी सारे करके गया वो क्वेश्चन सॉल्व करके भी आ गया। मेरे पास भर भर के मैसेज आया है, जो क्वेश्चन सॉल्व करके आया तोप तोप परसेंटेज लेके आ रहा है, तोप तोप रैंक लेके आ रहा है, आएगा उसका गारंटेड है। अब आता है कि बंदा थ्योरी चटता जा रहा है, थ्योरी से इतना चट सकते हो, उसके बाद अगर उसको अप्लाई नहीं किया तो आप क्वेश्चन GATE का क्वेश्चन नहीं लेगा। एग्जाम सेंटर में लगेगा मैं तो पढ़ा था, क्वेश्चन दिख गया, गियर लिखा है मैं तो गियर पढ़ा था, गियर ट्रेन लिखा है मैं तो गियर ट्रेन पढ़ा था, ऐसे लगेगा, बट होगा क्वेश्चन नहीं सॉल्व होगा। आप करना है दीनी इलाही सॉल्व, तो आपने जो कॉन्सेप्ट सीखा उसको अप्लाई किया, उसके बाद देना है टेस्ट। अब क्या हो रहा है ना, तो अब क्या कर रहा है, अभी थ्योरी चाटने जाएगा, दो चार क्वेश्चन सॉल्व करने जाएगा, सत्तर घंटे में क्या करने जाएगा, अभी सत्तर घंटे जो टाइम मिला है, अगर आपने प्रॉपरली खुद यूटिलाइज करोगे तो आपका पूरा के पूरा जो आप रिवीजन किए थे उसको बहुत अच्छा से दोबारा रिवाइज हो जाएगा। जो आपका फाइव स्टार फाइव स्टार लगा हुआ है बहुत अच्छा से आप कर सकते हो, क्वेश्चन भी कर सकते हो। अभी क्योंकि सेवेंटी आवर्स में दो ही तो सब्जेक्ट पढ़ना है, मतलब बहुत अच्छा से रिवीजन हो सकता है। इंस्टेड ऑफ डूइंग दैट बच्चे क्या कर रहा है ऐसे, और कुछ लोग लगे हुए हैं कि नहीं हम मैराथन ओथन एथन चलाएँगे, और उसमें जाके बच्चे बर्बाद हो जा रहे हैं। फिर जाके पता चल रहा है कि मेरे से तो GATE नहीं निकल पा रहा है। भाई ये बात ध्यान रखिए कि आप GATE एग्जाम देने जा रहे हो, इसमें आपको खुद का जो कैपेबिलिटी है वो डेवलप करना है, खुद का अंडरस्टैंड डेवलप करना है, उसके लिए खुद का रिवीजन भी करना है। ठीक है, ऐसे मैं इसे बोला था कि मैं ऐसा नहीं कर सकता कि आप बोलोगे शादी मुझे करना है तो मैं दूसरा किसी को भेजना हो, मुझे उतना भी मैं नहीं करूंगा। तो रिवीजन भी अगर आ, हमें कराना पड़े तो फिर आपका क्या ही फायदा है। तो रिवीजन हम कराते हैं जैसे, ठीक है भाई, रिवीजन के लिए जो हमें हमें जो टाइम है रिवीजन के टाइम में दो घंटे करा दिया कई एक दिन में तो ठीक है, उतना अगर करा रहा हूं तो बाकी आपका वेरिएबिलिटी भी मिला है और बाकी टाइम आप बोर भी नहीं होंगे, ऐसे किया जा सकता है। बट दस दस घंटे अगर आपने बर्बाद कर दिया तो फिर उससे कुछ होने वाला नहीं है। तो करना क्या है, थर्मोडायनामिक्स मेरे से पढ़े हो तो उसके बाद आपका जो पूरा मटेरियल पड़ा हुआ है उसमें फाइव स्टार दिख रहा है, पहले थ्योरी पढ़ना है, फाइव स्टार वाला जो दिख रहा है क्वेश्चन वो करना है।
आपको सोम पढ़ना है उसमें भी सेम करना है, वाइब्रेशन पढ़ना है, वाइब्रेशन का तो जितना भी तोप तोप क्वेश्चन है करके जाना। अभी GATE में क्वेश्चन आया है, ठीक है, मंडल देख देख के मंडल का नोट जो है मैं दिखा दूंगा कौन सा क्वेश्चन है, अभी आ चुका है, ठीक है। ऐसे कुछ लोग बता रहे थे प्रोडक्शन से कम क्वेश्चन आता है, प्रोडक्शन का सिलेक्टिव पढ़ो, फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ो, फ्लूइड से क्वेश्चन ही नहीं आया, <laughs> ठीक है, फ्लूइड से बहुत ही कम क्वेश्चन आया। भाई प्रोडक्शन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, उसको अगर कोई नेग्लेक्ट करके GATE देने गया तो उसका तो मतलब वो पहले से ही मतलब बर्बाद होने के लिए जा रहा है, पहले से वो बर्बाद है। जो बंदा पहले GATE एग्जाम, एग्जाम देने जा रहा है और प्रोडक्शन को नेग्लेक्ट करके जा रहा है मैकेनिकल का GATE, तो वो मतलब क्या है, मतलब होता है कि तुम you are, you are not going for the success, you are going for the failure. इसलिए ये बात ध्यान रखिए कि आप किससे सलाह ले रहे हो उसके ऊपर भी डिपेंड करेगा। इसलिए जो मैं बता रहा हूं प्रैक्टिस भर भर के करो, मैथमेटिक्स एप्टी का टाइम डिवाइड करो। अगर आपको दिन में 10 घंटे पढ़ना है तो मैथमेटिक एप्टी के लिए, मैथमेटिक्स एंड एप्टी के लिए आप इसके लिए 3 घंटे पर डे इसको अलग कर दो, और फिर 7 घंटे जो है आप टेक्निकल जो पार्ट है उसके लिए करो, क्योंकि इसका मैथ एप्टी बहुत अच्छा लेवल का आता है। इसलिए जो मेरा 5 स्टार लगा हुआ क्वेश्चन है सिर्फ उतना ही करे। एक सी भी लिखा हुआ है, मैंने जो क्लास में करा है उसमें एक सी भी लिखा हुआ है, बट सिर्फ एक सी करने से एक सी नहीं निकलेगा। जो 5 स्टार जितना क्वेश्चन है वो वाला करे, मैथमेटिक्स एंड एप्टी दोनों का, ठीक है। और 3 घंटे पर डे अगर लगाओगे 7 दिन में 21 आवर से मैं हो जाएगा वो, उतना भी पॉसिबल है। और इसके बाद इस तरह में जो टीडी सोम है इसको टीडी सोम एंड वाइब्रेशन थर्मोडायनामिक्स ये अगर आपने खुद से करोगे that is guaranteed ये हो जाएगा। तो इसके कारण ये बात ध्यान रखें कि जो पहले मैंने कहा हूं कि ये मैंने आज नहीं कह रहा हूं, from the day one, from the year one, जब से आप प्रिपरेशन शुरू करते हो हम एक ही चीज का गाइड करते हैं, आपको पढ़ना है मैं पढ़ा दूंगा, उसके बाद रिवीजन आपको करना है, टेस्ट आपको देना है, और टेस्ट देके गलती क्या है वो सुधारना है, ठीक है। टेस्ट देने के बाद गलती क्या है वो आपको सुधारना है। अगर हमने गलती क्या है ये सुधार लेंगे तो इसका मतलब आपको, आपको कोई रोक नहीं पाएगा, और गलती नहीं सुधारेंगे तो टेस्ट देना भी बेकार हो जाता है। इसलिए मैंने कहा जो टेस्ट देना मतलब बेकार होता है। तो इसलिए बात ध्यान रखें कि concept plus application equal to selection, concept के साथ एप्लीकेशन बहुत जरूरी है, एंड सिलेक्शन चाहिए तो मंडल से पढ़े। अभी पता चल गया जो लोगों ने प्रोडक्शन को नेग्लेक्ट करके गया था उसका तेल निकल के आ गया, ठीक है। प्रोडक्शन को नेग्लेक्ट करके फ्लूइड में कौन फोकस करता है भाई, <laughs> ठीक है, ऐसा कौन बेवड़ा है, मतलब बेवड़ा हो गया फिर आप जाके उसका जिंदगी खराब हो जाएगा। इसलिए today Mandal student tomorrow a government officer, मतलब ऐसे कैसे, क्योंकि मैं जो दीनी इलाही आपको प्रोवाइड कर रहा हूं, ये दीनी इलाही में आप सिर्फ GATE IES XC का बात नहीं, अभी तो GATE का हुआ, GATE मैकेनिकल, फिर अभी एक्सी हुआ, इसके बाद IES का प्रीलिम एग्जाम होगा, इसके बाद BARC Bhabha atomic research centre का टेस्ट होगा, वो भी सेम GATE का सेम स्टैंडर्ड का। इसके बाद ऐसे 48 डिफरेंट और एग्जाम है जो होने वाला है, 48 और डिफरेंट एग्जाम है। इसके चक्कर में without GATE SSC JE, HPCL, BPSC AE, BPSC polytechnic, Uttarakhand PSC, Uttarakhand polytechnic lecturer, ठीक है। ये देखो आप गिन ले, ले देखो, देखते जाओ और गिनते जाओ, देखते जाओ और गिनते जाओ, देखते जाओ और गिनते जाओ, कितना एग्जाम है सर, और 48 एग्जाम है। तो ये जो और 48 एग्जाम है उसके लिए कैसे पढ़े? And that is the Mandal जुगाड़ कि मैं जो पढ़ाता हूं सारा एग्जाम कवर करके, मेरा दीनी इलाही से आज तक जितना बंदा जो जो एग्जाम देने गया, अभी सेल का भी एग्जाम आ रहा है, सेल का भी एग्जाम आ रहा है, टेक्निकल में एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। मेरे से मैथमेटिक्स पढ़ के जाओगे, मैथमेटिक्स में एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। मेरे से टेक्निकल वाला पूरा मैकेनिकल पढ़ के जाओगे, एक क्वेश्चन बाहर नहीं निकलेगा। ये कभी नहीं आता है। एप्टीट्यूड जो मैंने करा दिया हूं पूरा एप्टीट्यूड, उस आपका एप्टीट्यूड करके जाओगे बाहर एक भी नहीं जाएगा। आप बताओ अगर 50 एग्जाम कोई देता है, क्या उसका एक में भी क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे? Is it possible? तो अभी आपके लिए मैंने इसलिए बोला हूं, that is golden period for mechanical engineers. This is the golden period for mechanical engineers. अगर आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ रहे हो तो यही आपके लिए टाइम है, यही आपके लिए सबसे मतलब अच्छा अपॉर्चुनिटी है। अगर आप ये अपॉर्चुनिटी ग्रैब नहीं कर सकता तो बाद में नहीं होगा। इसलिए जिसको भी सोचना है, सोचना छोड़ के अभी एक्ट का जरूरत है, सोचना नहीं है। अभी आपको क्या है, आपके पास एक Subscription होना चाहिए, मंडल का गाइडेंस होना चाहिए, एक Subscription आने के unacademy होना चाहिए, मेरा जो स्टडी मटेरियल आपके पास होना चाहिए, एंड वो जो दीनी इलाही जो बोल रहा हूँ वो स्टडी मटेरियल है। अगर ये आपके पास अवेलेबल है, उसके बाद आप अगर मेहनत करते जाओगे तो गारंटेड है सक्सेस मिलेगा ही मिलेगा, और नहीं तो ध्यान रखिए हाल बहुत खराब होने जा रहा है, ठीक है। ऐसे नौकरी का जो हाल है बहुत खराब होने जा रहा है, ऐसे नहीं। तो इसलिए आप ध्यान रखें कि एक बार अभी कर लो, अभी निकाल लो। मैकेनिकल में ऐसे स्टूडेंट कम है, कंपटीशन कम है अभी, एंड भर भर के नौकरी आ रहा है, पचास पचास एग्जाम का आ जा रहा है। अगर आप नहीं करोगे तो बाद में दिक्कत पैदा होगा, और तब जाके मत बोलना हमारा ये नहीं हो रहा है, हमारा वो नहीं हो रहा है, ठीक है। तो करना है तो अभी करें, और 50% ऑफ भी मिल रहा है unacademy का तरफ से, तो इसलिए आप जो है आ, देर ना करें, अभी जो जिसको सब जो ज्वाइन करना है अभी ज्वाइन करें। नाइन, नाइन से हमारा नाइन्थ जो फरवरी है वहाँ से हमारा बैच शुरू हो जाएगा। इसलिए नाइन्थ फरवरी से बैच शुरू होने जा रहा है एंड उसमें भी ज्वाइन कर, उसमें ज्वाइन कर ले और नहीं तो उसके बाद भी ज्वाइन कर सकता है। लेकिन मैं लेट क्यों करूंगा, जो भी बंदा है लेट क्यों करेंगे? प्राइवेट प्राइवेट कॉलेज में जैसे कैंपसिंग का हाल तो आपने देख ही लिया, इस पर बहुत खराब हाल है। पूरा जो IT industry है, पूरा IT industry में भर भर के फायरिंग चल रहा है, पूरा IT industry में भर भर के फायरिंग चल रहा है। हायरिंग नहीं फायरिंग। पहले खूब हायरिंग किया, किसी को भी रख लिया, आप जाके जम के फायरिंग शुरू हो गया। अब मैकेनिकल एक ब्रांच है जो एवरग्रीन है, इसमें ऐसे दिक्कत नहीं है। तो इसलिए आपको मैं सजेस्ट करता हूं कि मैकेनिकल वाला जो चीज़ है इसमें फोकस करें एंड अभी ज्वाइन करें एंड जैसे जैसे मैं बोल रहा हूं गाइड यूज़ करें तो आपको सिलेक्शन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है।